हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बाल गोविन भगत का पूरा अब्जेक्टिव करने वाले हैं तो फर्स्ट कोश्चन है राम ब्रिक्ष बेनी पूरी का जन्म कब हुआ था तो उनका जन्म 1899 को हुआ था बेनी पूरी जी ने नेमलिखित में से किस पत्र पत्रिका का संपादन नहीं किया तो उन्होंने सरस्वती का संपादन नहीं किया था नेमने लिखित में से कौन सी रचनाई बेनी पूरी की नहीं है तो गोदान और रंगभूमी इनकी रचनाई नहीं है गोदान और रंगभूमी प्रेमचंद की रचनाई है लेखक का सीर किस गर्व से उचा रहता था तो उन्हें इस बात का गर्व था कि वे ब्राह्मन जाती के थे बाल गोविन भगत किसे साहब मानते थे बाल गोविन भगत कवीर दास को साहब मानते थे बाल गोविन भगत अपने साहब के प्रतिसद्धा कैसे दर्साते थे तो यहां पर होगा उपरयुक्त सभी कतन सत्य हैं तो पहला करन था कि उनके गीतों को गा कर एवं उनके दिखाए गए रास्तों पर चल कर सामाजिक आडमबरों एवं रूढियों का विरोध करके संसार को नस्वर तथा इस्वर को सत्य बता कर यहां हो जाएगा घव उपरयुक्त सभी कतन सत्य हैं बाल गोविन भगत सब चीजों को किसकी संपत्ती मानते थे तो साहब की बाल गोविन भगत की आज जीविका का क्या साधन था यानि वो अपना जीवन या पन किस चीज से करते थे तो क्रिशी से उनकी खेतीवारी भी थी यानि बाल गोविन भगत किसान थे भगत जी के गीतों की क्या विशेश्ता थी तो उनके विशेश्ता थी कि भगत जी के गीतों में इस्वर के प्रती आज था तथा प्रेम था भगत जी भगवान के प्रती भजन गाया करते थे ने स्थिशा भालाल गविन भगत के पुत्र की बित्यू हो गई भगत अपने पुत्र का अधिक ध्यान क्यों रखते थे क्योंकि वह मांजिक रूप से कम जोड था उसे देख भाल की ज़्यादा जरूरत थी भगत जी ने अपने पुत्र की मित्यू पर पुत्र बधु से रोने के स्थान पर उस सब मनाने के लिए क्यों कहा तो कारण ये था कि भगत जी का मानना था कि आत्मा और परमात्मा का मेल हो गया था आत्मा परमात्मा का मेल खुशी की बाथ है दुख्य नहीं विरहनी को उसका प्रियाम मिल गया तो यहां पर हो जाएगा आंसर घर यानी सभी कथन सत्य हैं बालकोविन भगत ने लीक से हट कर सबसे बड़ा क्या कार किया तोनों ने ये कार किया कि पुत्र वधु से अपने बेटे की चिता को मुखागनी दिलवाई पुत्र वधु के भाई को बुला कर उसका पुनर विवाह करने को कहा आंसर हो जाएगा को और को दोनों कथन सत्य है भगत जी द्वारा अपनी पुत्र वधु से बेटे की चिता को मुखागनी दिलवाना क्या सिद्ध करता है या सिद्ध करता है कि वो रूढ़ियों को तोरना चाहते थे इस्त्री पुरुस की समानता पर बल देते थे यानि इस्त्री पुरुस दोनों समान है दोनों में किसी प्रकाड का भेदवाव नहीं है वे कवीर के आदर्सों के सच्चे वाहग थे यानि वे कवीर के आदर्सों को पुरा-पुरा मानते थे तो यहाँ पे हो जाएगा सभी कतन सत्य है भगत जी प्रती वर्ष गंगास नान के लिए क्यों जाते थे बालकोवीन भगत हर साल गंगास नान के लिए जाते थे किसलिए तो संत समागम के लिए जीवन की अंतिम सांस में लेखक को भगत का गीत कैसा लगा ऐसा लगा जैसे वीना का तार तूट गया हो बाल गोवीन भगत किस कारण से साधू कहलाते थे तो ये था आलचन गत सुधता के कारण उनके आलचन में आचार विचार में सुधता थी सच्चा साधक होने के कारण निर्मोही यानि उन्हें किसी से मोह नहीं था किसी भी प्रकार का मोह नहीं था और संयमी थे, ये सब कारण थे कि वो साधू थे कबीर में बाल गोविन भगत की सद्धा का कारण था क्या कारण था तो कबीर निर्भीक संत थे, किसी से डरते नहीं थे तो टूक बात करने में भी नहीं घबराते थे कबीर पाखंड के विरोधी थे, कबीर चुआचूत, जाती परता आदी के विरोधी थे तो यहाँ पर हो जाएगा कि सभी गथन सकते हैं गाओं का सामाजिक, सांस्कृतिक परिवेश, आसार चरते ही उल्लास से क्यों भड़ जाता था तो इसका कारण था कि आसार वर्षा का महीना होता है जेश्ट के महीने की तपिश से लोगों को छुटकारा मिल जाता है लोगधान की रुपाई शुरू कर देते हैं तो आंसर हो जाएगा क्यों परिवेश सभी कथन सत्य है नेक्स्ट है एक सच्चे साधू की पहचान कैसे होती है तो उनके विचारों से ही एक सच्चे साधू की पहचान होती है दोस्तो आप नेता जी का चस्मा चैप्टर का भी पूरा अब्जेक्टिव इस चैनल पर देख सकते हैं इसे लेटर वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शियर करें